हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक पर चैनल रिएक्शन इंडिया जी हां आज हम आपको एक ऐसे वीडियो के बारे में बताने वाले हैं जो काफी ज्यादा सॉकिंग है उसका टाइटल पहले आपको बताते हैं अंकिर क्यों शिराम मंदिर आयोध्या मैं स्पीजी कवांडों ने य खांसर आपको पता होगा कि खांसर हमारे एक ऐसे भारत के टीचर है जो काफी बच्चों को पढ़ाते हैं उनके प्रेड़ा भी है तो उनकी वीडियो स्टार्ट करते हैं देखते हैं कि क्या कुछ होने माला इस वीडियो में क्या रिजन था या सो लेट्स को तू वाजदा वीडियो मोदी जी जब पूजा करने गए था ना उनके साथ देखिएगा कोई धोती पहन के चल रहा होगा तो पंडी जी नहीं थे यह योगी जी गए थे तो योगी जी को रोग दिया थे क्योंगे कुछ वीडियो में रोग दिया होगा इबत बताओ जो दीन रात प्रद प्रदान मंदिर से क्या खत्रा होगा इने सजी में से स्पीजी में जाते हैं हां हां मोदी जी जब पूजा करने गए था ना तो उनके साथ देखिएगा कोई धोती पहन के चल रहा होगा पूरा ब्लाडी बील्डर पंडी जी नहीं थे कि अगर वहां था मंदिर में ले जा सकते तो पहले ही से सिक्योटी हो गई थी लेकिन अगर कुनों हाथे जा के गटयां इट थे बाई पॉड़ी टीशियान इतने मजबूत होड़े तो आम आए प्रधान मंत्री का एज भी देख रहा है नहीं सत्तर साल सत्तर साल के अद्मी को बढ़ियां से धक्का मार देंग नहीं कंट्रोल कर पाए लेकिन बोड़ी बील्डर नहीं मारे गा पेट में तो आर पार कर जरूरी है हमारे देश के प्रधान मंत्री है पूरे देश का परतिनीधी कर रहा है आपका मन आप वोट दीजिए मत दीजिए आपका मतलब है वालग है लेकिन जब कोई व्यक्ति जीत किया गया तो पांस साल आपको उसको अपना सुईकार करना होगा आपको नफरत है पसं नहीं है ना डार्मी में जाए एरफोर्स में जाए कहीं भी रहिए वहाँ आपका रेकॉर्ड तैयार किया जाता है कि इसका गोली का निशाना जबर जस्त है तो उसमें रेकॉर्ड बनता है कि या एकदम दस में से दस पॉइंट एदम टूड़ पॉइंट मारता है तो का ज में रहेंगे, CRPF में रहेंगे, असम रहेंगे, कहीं भी रहेंगे, तो जब और ज़स्ट कीजेगा, पता चला, जंगल में आप छूट गए, चार दिन बीना खोई ले थे, लोग और और के वापस आगे, बढ़ी आदमी है, एनेजी में जाओ, सारा अच्कार चूट के, एने समंग जी को रोख दिया, आप देगे होंगा बीकुछ वीडि िो समय को कुछ नहीं समंझता है, अभी प्रभावसाली मुख मंतरी में जगिए अधितनात है, उनको इसारा कर दिया है, इस टेंस, प्रोटो कळ OFF हता है, कि प्राइम मिनिस््टर से, कितने मीटर के डिस्टें डिस्टेंस रहना चाहिए वहाँ प्रोटोकॉल में लिखा होगे कि दस मीटर का डिस्टेंस रहना चाहिए आप उन्होंने का किसा डिस्टेंस मेंटेड करके रहते हैं इनको कोई कुछ नहीं समझते कोंची समझो गया अच्छा इबत बताओ जो दीनरात प्रदान मंद्री के जूप रहा जाएंगे हैं अगर बाकी लोग को तो मिलने के लिए चार बर पूछना पड़े तो यहीं पर रोख देगा फोने कर देगा सर इसे इसे हो गया है छोड़ देंगे हम कि अ 32,87,263 किलो मिटर इसको आप भारत का च्छे तरपल है मतलम नहीं समझें जहां भी रहिएगा हम नहीं नहीं छोड़ सकते हैं आप लोग आपस में थोड़ा बना लड़ाई जहड़ा कर लेते हो अलग बात हैं आप कोई बाहर का अदमी आकर आपको इसे बोल देगा बर्दास कर लेंगे हम होता है याप यह लोग बहुत पावरफुल होते हैं लोग एस्पी जी इतना पावर नहीं देंगे तो इनको को यह धमका के चल जाएगा नहीं समयागा एक जिला के एस्पी साप थे एक एनेजी वाले को नट एक तमाचा मार दिये लाते मूं का कचार दिया से उनको भाग पर दिया नेज़े पर चलते रहेगा नहीं मानना चाहिए तुम पूटबॉल की तरह मार के लगा दिये हैं बहले किसी को पसंद हो या ना पसंद हो लेकिन पांच साल के अगली अगर आपके प्रधान मंत्री हैं तो आपको मानना पढ़ेगा क्योंकि वो किसी पार्टी के प्रधान मंत्री नहीं है वो देश के प्रधान मंत्री सबसे पहली बात तो कुछ प्रोटोकाल्स होते हैं अगर मैं रॉंग हो तो आप लोग कमेंट करके बताईएगा क्योंकि हमें इतना डिफेंस का इतना नॉलिज नहीं है बट हां मुझे लगता है लेकिन हमने जब भी देखा है तो इस पीजी के पास उनकी पास एक स्पेसल वो होती है कभी भी फिन के सगर कोई सुरच्छा में कुछ हुआ तो उनके पास लेवल थी का बुलेट प्रूब होता है तो हमारे प्राइम मिनिश्टर को कवर कर लेंगे इसलिए वह बैग लेके चलते हैं तो तुरं करने आएगा तो तुरंट सीधे निकाल लेंगे उसमें हाइटेक गन होते होंगे बाद में पतार पास जला कि यह सेफटी के लिए होता है तक उनको कवर कर सके बाकी गन तो वह अपने पास रखते ही हैं बगल में तो यह सारी चीजे हैं तो यह रिजन था उन्होंने योग वह इस देश की उपर बदनामी होगी इस वजह से और इससे पहले भी हमारे थेस में जहां तक लगता है और इन्होंने बहुत तरीके से एक्स्प्रेइन किया है काफी अच्छा लगा हमें आप सभी को भी यह समझ मागई होगी हमें तो फर्स टाइम लगा हमने क्यों रोग दिया वाई क्या रिजन था बट रिजन बहुत अच्छा था तो रिजन से फितना है इस डिस्टेंस मेंट भरती होते हैं तो हमें तो भाई नॉलेज मिली आपको आई होप आपको भी यह वीडियो अच्छी लगी होगी आपको भी साथ कुछ नॉलेज मिला ही होगा इससे कुछ लेसंस मिले होंगे तो अगर आपकी कोई भी राय है या कुछ भी आप अपना बताना चाहते तो आप कॉमेंट करके हमें बता सकता हमें एक एक कॉमेंट को पढ़ते हैं और हम उसको रिप्लाई भी करते हैं. तु मिलते हैं आपको नए वीडियो के साथ हमारे चनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और सेर करें तब तक के लिए बाँ बाए!